बिर्सा की मौसी जानी का विवा है खटांग में। जिसके बादं बिर्सा भी उनके साथ खटांग आगे। यहां उनकी भेट एक पादरी से भूँ। इसायत का बखान करते हुए पादरी में हंदू धर्म ववनवासियों के रहन सहन का उपहास पन्देब। जिसके उत्तर में बिर्सा ने कहा कि कोई भी धर्म मनश्य को नरक की और नहीं धखे लता, उसका उदेश्य केवल ईश्वर की प्राप्ति होता है, समाज में अनेक धर्म है और उनके अंतरगत ईश्वर प्राप्ति के अलग-अलग साधन भी, सभी अपनी अपनी उप्योगिता ने वस्तिती के अनुसार इन साधनों का उप्योग करते हैं, ऐसे में किसी के धार्मिक खृतियों के अंध्य विश्वास बताने वाला मनुश्य अज्ञानी होता है, ग्यारा वर्ष के एक भार्तिय बालक के मुख से धर्म की ऐसी परिभाशा सुनकर वहपादरी सन्न रहे।